अब हम आगे पेच में आ गए हैं पेच नमबर 3 में अब वही जो स्टोरी हमारी सीतापुर्स लाइट थी उसी के आगे का कंटीनू करते हैं तो उसमें क्या किया गया था माइक्रो ग्रीट करके एक सोलार पैनल बनाए गया थे और उस सोलार पैनल से क्या सुविधाई दी जा रहा था तो इसको करने वाले जो थे उनका नाम था अजाज अजाज एक इलेक्ट्रेशन थे जो पहले इलेक्ट्रेशन उस गाउं से थे जिन्होंने इस चीज की सुविधा लोगों के लिए की थी अब री यूजा इंस्टोल्स तो पैनल इन्हें सादर्ली डिरेक्शन सरोगोगो ख mics टिति तब यह पैनल अपना काम करते थि यानि इसमें पूरी की पूरी रोश्नी से हो जाती थी और जितनी भी लाइट वो लुग से राघी करते कि सूरज के उतिंडी लाइट वाें गर पो क्याद्रेसन टेक्पानल इंशलाइशन इंडेच मश्निय देक्श लिए और ऐसा परियावरन अभी शुद्ध और साफ रहेगा कि जिसकी वज़े से कोई भी धुवें की अर्चन नहीं होगी लोगों में बीमारी नहीं फैलेगी प्लस हमारा गाउं हमारा घर जो है वो साफ और सुरक्षित रहेगा और लाइट की भी सुविधा हो जाएगे निव बिजनेसे सारे अर्चन अमोंग्स तो कस्टमर्स तू से इनादर इन वन बिलिज कस्टमर्स आ यूज़े लाइट तो बीव सारी जाएट इन अनादर वन मैं नाउप एज नाइट बिजनेस में प्लस्टिक टेबल क्लोथ जाएट इस नाइस तरह से उस गाउं के लो ने भी इसके लिए कॉंट्रिब्यूशन किया था पैसे दिये थे वो लोग अब दूसरा दूसरा बिजनेस यानि दूसरा काम भी करने लग गए जैसे उसमें से कुछ लोग जो थे एक फैमली ने अपना रात को क्या किया वीविंग सारी ज्याने सारी बुनने का काम से उनके काम में बिजनेस में बढ़ोत्री होने लग गई पैसा जादा कमाने लग गए दूसरे तरफ महिलाएं जो घर में खाना वाना अंधेरे में बनाया करती थी अब उनको भी रोश्नी में खाना बनाने की सुविधा हो गई बच्चे जो दिन में पढ़ने ही पाते हैं जे बोँ अब रात को थोड़ा थोड़ा पढ़ पाते हैं तो यह हो गया अपना सेकेंड स्टोरी उबर पहले हमने ट्राइक्स तो ताजनगर पढ़ा उसेकिंड हमारी शोर्ट स्टोरी थी सितापूर स्लाइट अवे आपने तीजे स्टोरी छे एपन छोटी स्टोरी c redes liveズ इननों नाम छे पलकर्स पॉब्लिक लाइबरेरी तो पलकर्स पॉब्लिक लाइबरेरी एकले सू आवे एना वजे अपड़े पर्सू पलकर्स पॉब्लिक लाइबरेरी इन केरेला दो पलकर डिस्ट्रेक्ट पॉब्लिक लाइबरेरी हैस बीन आप बेंड राणिंग सिंस अब केरला की एक कहानी है, केरला में पलक कर नाम की डिस्ट्रिक्ट था, डिस्ट्रिक्ट में पब्लिक लाइब्रेरी हुआ करती थी, लाइब्रेरी का मतलब होता है जहाँ पे किताबे रखे होती है और लोग आपर जाकर अपना समय किताबे बढ़ने के लिए निकालते हैं, it is a fine modern library अब यह जो लाइबरेरी थी वो काफी अच्छी थी और modern थी अब इन में modern इसले कहा गया है क्योंकि एक एक तरह का ऐसा सोच ना गया जहां पर information याने लोगों को जानकरी मिलती थी उनका चिक्षा knowledge बढ़ता था याने उनकी दिमाग तेज होता था wisdom याने उनको काम्य अबी क्या लक्ष मिल रहा था cultural activities याने कि उनको अपने धर्म के बारे में अपने रिती रिवाजों के बारे में research and reference नई नई चीजों के शोद करना और नई नई चीजों के ओपर सिध्धी करना यह सब चीजे वह वहाँ पर बैठ के पढ़ सकते थे but it has recently been in the news for different reasons लेकिन सारे कारण थे जिसके कारण यह news फैली हुई थी a third of its thousand members are women क्यों news थी क्योंकि इसमें से एक तिहाई जो थी वो महिलाओं का group था याने महिलाओं उसमें जोड़ी हुई थी this woman supported by the shared space the library offered them launched a women's unit in February 2014 the unit got together to discuss methods of empowering women अब इसमें महिलाओं का अच्छा support रहा याने महिलाओं इतनी तेश थी कि उन लोगों ने इसके शुरुआत करी थी जो कि शुरुआत इसकी हुई थी फरवरी 2014 में और इस पूरी unit को महिलाओं के संगठर ने चलाया था इससे महिलाओं के अंदर कितने होने रहिया कितनी उ अगे बढ़ाने के लिए शुरू किया गया था दर लाइबरेरी ओपन इट्स हॉल्स पर फिल्म स्क्रीनिंग वर्क्शॉप सेन होम एकोनॉमिक्स और गार्टनिंग चाइल्ड केर और दा आर्ट्स एंड फॉर्ड वोमें तो गेट हैल्प इन मैनेजिंग फैमिली कॉन्फ कैसे होना चीए वर्क्शॉप अगर उन्होंने किसी चीज को खोला है कोई दुकान खोली है तो उस पर उनको किस तरह से बात करनी है कैसे चलाना है इन्हों एकोनॉमिक्स यानि घर चलाने के लिए रुपे पैसे का यू किस तरह से यूज़ किये जाते हैं वो सिक्षा मिलत गार्डनिंग याने पेड़ पौधों की देखभा कैसे की जाती है चाइल्ड केरिया ने अपने छोटी-छोटे बच्चों को किस तरह से संभाला जाते हैं और तो आर्ट्स याने की हस्तक अलाव से संबंदित हैं मोमें टूगेट इन मैनेजिंग फैमिली कांफिक्स इसके अलावा अपने परिवार में जो छोटी-छोटे लड़ाई जगड़े हो जाते हैं जिससे परिवार तूट जाता है और प्रोफेशनल प्रॉब्लम्स याने की परिवार में रुपे पैसे की तंगी आप जाती है तो इन सारे चीजों को किस तरह से खतम करना है या किस तरह स उसका सामना करना है यह सारी चीज़ें उस लाइबरेर में सिखाई जाते थी महिलाओं को ट्रेइनिंग दिया जाता था जो सेक्रेटरी ऑफ द लाइबरेरी पॉइंटेड आट तूट रीडिंग वोमें वोड रिलाइज दियर उन स्ट्रेंथ और फोर्ज अ यूनिटी सेक अपनी ताकत को एकता में बदलेंगी इट वस नोटेट देड़ लेंडिंग लाइबरेरी इस ऑफ अर्लियर टाइम्स वेडिसापेरिंग और प्रेजेंट रूलर रीडिंग रूम्स वेटू और फैन फूल ओफ उन्डी मेल रिडर्स और तभी जाके उनको पता चलेगा कि आज के दौरान में लाइबरेरी इस वगरज इतनी भी हुआ करती थी वो जादा से जादा अदनियों से भरी होती थी लेकिन यह पहला ऐसा गाह होगा जहां पर सारी की सारी महलाय होंगी और वो आपस में बैट कर रीडिंग किया करेंगी अब इस यूनिट ने यह भी डिसकस किया था अपस में बाक्चित में यह भी निकाला था solution कि अगर कैरला में यह चीज continue करते हैं यानि इस चीज को शुरू करते हैं और उसको आगे बढ़ाते हैं तो महिलाएं जो जादा से जादा समय अपना टेलिवीजन देखकर या टेलिवीजन के आगे serials देखकर विताती हैं अब उनको भी थोड़ा सा काम करने की हिम्मत मिलेगी बाहर निकलेंगी तो बाहर के मौसं को बाहर के वातावर उनको जब देखेंगी तब उनको उनकी जिंदगी की जो अंधेरापन है वो दूर होगा इसलिए उस लाइबरेडी के जो उनर थी उन्होंने सेक्रेटरी ने ये डिसाइड किया कि महलाओं के लिए एक ऐसा अलग सा रूम बनाया जाए जहां पे वो जब अपने सारे कामों से फ्री हो जाएं तब वो आकर वहाँ पर बैठ के रीडिंग किया करें तो पलकर डिस्ट्रिक्ट लाइबरेडी स्टेंट और एसे बिकन तो एंकरेज वोमेंस एंपावरमेंट उसी में से अब पलकर डिस्ट्रिक्ट के ये जो लाइबरेडी थी वो बहुत बड़ी और लंबी और चावडी बनी कि जिसमें बहुत सारे क्लासेज बनाए गए शॉप्स बनाए गए एंड रीडिंग लूम्स बनाए गए एंड देन देर आर बुक्स विच विच विल प्रोवाइड वोमें देस्ट्रेंथ देनीड टू में गुड यूज ओ देस अपॉर्चुनिटीज और उसके लावा ऐसी बुकें वहाँ पर रखी गए जिसको पढ़ देखने का मौका मिल पाएं तो यह रहां पलक कड का स्टोरी पलक कर डिस्ट्रेक्ट में लाइब्रेरी का निर्मान कैसे हुआ किस ने करवाया उसमें महिलाओं के लिए क्या क्या चीज़ों क्यों प्लब्दी थी यह सब हमने स्टोरी में देखा तो हावे आपने नानी ना कड्स पब्लेक लाइबरी आव तीजी त्राने त्रान स्टोरी जे करियो एमा बदा स्टोरी में तमने सुझानाया चुई के तमने केटला स्टैमिना आने केटली ताकत जो यह त्यारे आपने आगड़ा आवी शको छो तो आथे गयो तमारू चैप्टर पूरू यूनिट प्रफ्वन कम्लीत थैग्यू आवे तैंक यू तूद्स